हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं जो कि आपके 2021 के Current Affairs के बेसिस पे हैं, ठीक है। तो February मंथ जो था हमारा, उससे रिलेटेड जो भी Current Affairs के क्वेश्चन हैं वो हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो जो भी BSc Nursing का एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं वो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखें, ठीक है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि क्वेश्चंस जो भी हों उनको अच्छे से सुने, उनके आंसर्स अच्छे से देखें, ताकि जब भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आप उसको आराम से कर पाएँ, ठीक है। और जिनका भी कल ABVMU का पेपर, सॉरी KGMU का जिसका भी पेपर है BSc Nursing का, तो उन सभी से रिक्वेस्ट है कि मेरी जो प्रीवियस वीडियो है जो कि मैंने स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस पर बना रखे हैं उसकी प्लेलिस्ट भी आपको चैनल पर मिल जाएगी, तो वो आप ज़रूर देख लें। उनसे क्वेश्चंस आने की बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है। और साथ ही साथ जो मैंने यूपी के बेस पर क्वेश्चन कराए थे, यानी कि जो आपकी उत्तर प्रदेश स्टेट है उसके बेसिस पर क्वेश्चन जो भी कराए हैं रिलेटेड, ठीक है, तो वो क्वेश्चन भी आप ज़रूर देख लें, ठीक है, क्योंकि यूपी से क्वेश्चंस आपसे ज़रूर पूछे जाएंगे, क्योंकि एक स्टेट लेवल का एंट्रेंस एग्जाम है तो यूपी से क्वेश्चंस आएंगे। ओके, तो आपने नहीं देखा हो तो वो देख लेना, चैनल पर आपको वीडियोस मिल जाएंगी तो आप वहाँ से देख सकते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है, India launch the year of environment with which friendly country. तो इंडिया ने जो है ईयर ऑफ एनवायरनमेंट किस कंट्री के साथ लॉन्च करा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि फ्रांस। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is India's rank in Asia Pacific personalised health index release by the EIU। तो हेल्थ इंडेक्स में जो है कौन सी रैंक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कि टेंथ रैंक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has recently reduce value, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ वाला, as per the NSO's revised estimates released recently, what was India's GDP growth for 2019-20, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि 4%। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sandro Botticelli who was sometimes seen in the news was a famous painter of which country, ठीक है, तो ये जो सैंड्रो बॉटिसेली है किस कंट्री से है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि इटली। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, Chauri Chaura is a town located in which Indian state या यूनियन टेरिटरी, ठीक है, तो ये एक इंसिडेंट भी था जो आपने हिस्ट्री में कभी पढ़ा होगा शायद, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि उत्तर प्रदेश। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country is resettling its refugees in the Bhasan Char island, ठीक है, तो कौन सी कंट्री जो है आ, उसके रेफ्यूजीज जो है भाषण चार आइलैंड में सेटल कर रही है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि बांग्लादेश। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है लास्ट वाला, who won the men's singles final at badminton world tour held in Bangkok, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि एंडर्स एंटोनसन, ठीक है। फिर हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, which species has been recently named after the state of Arunachal Pradesh, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि गेको। तो गेको की जो स्पीशीज है, ठीक है, तो वो जो है अरुणाचल प्रदेश के नाम पर रखी गई है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, as of February 2020 how many green zone sites have been approved for operating drone, तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी यानी कि 32।
<clears throat> ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है Ghaznavi which was making news recently is a nuclear capable ballistic missile test fired by which country. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी कि पाकिस्तान। ठीक है, तो गजनवी जो कि एक न्यूक्लियर कैपेबल बैलिस्टिक मिसाइल है, इसको टेस्ट किसने करा है, किस कंट्री ने, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी कि पाकिस्तान। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है India recently participated in the first meeting of joint working group in the field of renewable energy with which country. ठीक है, तो इंडिया ने जो है हाल ही में किसके साथ जो है रिन्यूएबल एनर्जी के लिए मतलब एक जॉइंट वर्किंग ग्रुप बनाया, तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी यानी कि बहरीन। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the Central Vista Avenue redevelopment of redevelopment project has been awarded to which company. तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन ए यानी कि शापूरजी पालोनजी एंड कंपनी। ठीक है, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। ओके, फिर सिक्सटीन क्वेश्चन है the Indian Navy received three M K M K third advance light helicopters A L H from which company. तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी यानी कि एच ए एल हल। ठीक है, हल की फुल फॉर्म होती है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है Dobhi Durgapur natural gas pipeline a part of Pradhan Mantri Urja Ganga project is located in which state. ठीक है, इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी यानी कि वेस्ट बंगाल। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है India's first geothermal field development project is to be established in which state या यूनियन टेरिटरी। तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी लद्दाख। ठीक है, geothermal field development project. Okay, तो ये कहां पर होने वाला है, लद्दाख में होने वाला है। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which institution release the annual report of the ombudsman schemes for 2019-20। तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी यानी कि आरबीआई। फिर हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है Samvita Samvit scheme which was making news recently is implemented by which union ministry. ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी यानी कि पंचायती राज मिनिस्ट्री। ठीक है, उसके हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है Brookesia nana which was making news recently is one of the smallest species of which family. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी यानी कि कैमेलियन। ठीक है, तो ब्रुकेशिया नाना किसकी स्पीशीज है, आपकी कैमेलियन की है। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है India first geothermal field development project, ये हमने कर लिया, ये लद्दाख में है। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which institution has commissioned a study to examine the economic impact of the verdicts given to preserve environment. ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन ए यानी कि नीति आयोग। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which organisation has capped the amount of trans fatty acids in oils to 3% for 2021 in India. ठीक है, तो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने जो आपके फैटी एसिड होते हैं ऑयल्स में उसको 3% तक लिमिट कर दिया है। तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन सी यानी कि food safety and standards authority of India. ठीक है, इसको शॉर्ट में हम लोग F S S A I भी बोलते हैं। ठीक है, तो फूड रिलेटेड जो भी आपके मतलब रेस्ट्रिक्शंस, इंप्लीमेंटेशंस, ये सब जो भी चीजें होती हैं वो आपकी F S S A I द्वारा होती हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state in India has introduced 16 digit Unicode system for land identity. ठीक है, जो भी आप लैंड वगैरह लेते हैं, प्लॉट वगैरह लेते हैं, तो उसके लिए किस स्टेट ने जो है 16 डिजिट की एक मतलब कोड जो है वो जारी करा है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी कि उत्तर प्रदेश। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which cricket player recently became the sixth Indian to take 300 wickets in test cricket. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर ये आपको याद नहीं रहता तो आप प्लीज इसको लिख लें। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी यानी कि ईशांत शर्मा। ठीक है, तो ईशांत शर्मा जो है वो हाल ही में सिक्स्थ इंडियन बने हैं जिन्होंने 300 विकेट लिए हैं टेस्ट क्रिकेट में। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which institution release the annual report of ombudsman scheme. ये हमने कर लिया था। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर क्या है? आरबीआई है। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, the major port authorities bill to 2026 to replace which act. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि मेजर पोर्ट ट्रस्ट एक्ट। ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, Maharaja Suhel Dev who was the ruler associated with which Indian ancient city. ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि श्रावस्ती। ठीक है, तो महाराजा सुहेल देव जो किसके रूलर थे, कौन से इंडियन सिटी के? श्रावस्ती के। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has banned BBC news from broadcasting in its nation. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सी कंट्री ने जो है बीबीसी को बैन कर दिया है अपने यहाँ ब्रॉडकास्ट करने के लिए, अपने नेशन में ब्रॉडकास्ट करने के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन सी यानी कि चाइना। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country is set to remove Yemen's Houthi, uh, movement from the list of foreign terrorist organisation. तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन डी यानी कि यूएसए। तो किस कंट्री ने जो है यमन हूदी, ठीक है, यमन यहूदी जो मूवमेंट है, अ, ठीक है, तो उसको जो है फॉरेन टूरिस्ट, फॉरेन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की लिस्ट में से किसने हटा दिया? यूएसए ने हटाया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bayern Munich which won the final of the FIFA Club World Cup in Qatar in the is the football club of which country. ठीक है, तो बेयर्न म्यूनिख जो है कौन सी फुट-, अ, कौन सी कंट्री का फुटबॉल क्लब है? इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन सी यानी कि जर्मनी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sigur plateau which was making news recently is located in which state या यूनियन टेरिटरी। तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी यानी कि तमिलनाडु। ठीक है, तो सिगुर प्लेट्यू आपका कहाँ पर है? तमिलनाडु में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, heritage corridor project which was making news recently is associated with which state. तो हेरिटेज कॉरिडोर प्रोजेक्ट जो है वो आपका कौन से स्टेट में है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कि उड़ीसा। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which multinational company is to start its first manufacturing line in India along with a subsidiary of Foxconn. तो फॉक्सकॉन के साथ जो है किस कंपनी ने मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट करने के लिए बोला है इंडिया में? तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी यानी कि अमेजॉन। ठीक है, तो अमेजॉन के साथ फॉक्सकॉन का क्या हुआ है? टाई अप हुआ है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, the union government approve the production linked incentive PLI scheme for how many sector as of February 2021। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कि जो पीएलआई स्कीम है वो कितने सेक्टर्स के लिए अप्रूव की गई है।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कि थर्टीन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है Motera stadium the world's biggest cricket stadium is located in which city? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि अहमदाबाद। ये आपको पता होना चाहिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो मोटेरा स्टेडियम है आपका सबसे बड़ा स्टेडियम है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है India signed amended MOU for space cooperation with which country recently? तो इंडिया ने जो है स्पेस कॉपरेशन के लिए किसके साथ एमओयू साइन करा है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है Tamilisai Soundararajan has been sworn in as lieutenant general of which state या यूनियन टेरिटरी? तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी यानी कि पौंडीचेरी। ये आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है हमारा the Dhubri Phulbari bridge which was making news recently is to be built over which river? तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन ए ब्रह्मपुत्रा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि डुबरी फुलबरी जो ब्रिज है ये आपका किस नदी के ऊपर बनने वाला है? ये बनने वाला आपका ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर हमने जो है ऑलमोस्ट फोर्टी क्वेश्चंस कर लिए हैं, थर्टी फाइव से फोर्टी क्वेश्चंस हमने करे हैं, ठीक है। तो इनमें से कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं क्योंकि जो है ये आपके करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो I hope आपको ये जो वीडियो है पसंद आई होगी। अगर ये क्वेश्चन हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो और KGMU वालों के लिए जो है मैं इवनिंग में लाइव आऊँगा, ठीक है। तो जब आपके कोई डाउट्स वगैरह होंगे तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। और कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। Okay, so thank you and have a nice day.